जय Hind my friends and dear students, welcome back to my YouTube channel Arya English classes. Guys, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वोकैब का जो सेशन है वो लेके हाजिर हूँ। बहुत बच्चे के मन में ये कन्फ्यूजन रहता है कि सर जिस वर्ड के, जिस किसी भी वर्ड के अंत में एल वाई रहेगा तो वो adverb होता है, लेकिन my dear बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। हमें पहले ये चेक करना होता है कि वो एल वाई किस वर्ड के अंत में लगा हुआ है। इस बात का हमें हमेशा ध्यान रखना है। किसी भी वर्ड के अंत में एल वाई लग जाने से वो adverb नहीं होता है, ठीक है। We should check the first, पहले हमें सबसे पहले चेक करना होता है। अब uh, कैसे चेक करना, क्या चेक करना है, तो मैं वो बता रहा हूँ आपको। दो पॉइंट यहाँ पे मैंने दे रखा है कि जब noun में, जब भी कभी noun में आपको एल वाई ऐड मिले, ठीक है, जब आप noun में एल वाई ऐड करोगे तो वो adverb नहीं होगा my dear, वो adjective होगा। क्या होगा? Adjective. जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने लिख रखा है कि वीक में एल वाई लगाएंगे वीकली, मंथ में एल वाई लगेगा मंथली, ईयरली, इस तरीके से। फादरली, ये आपके लिए बिल्कुल नया होगा, आपने पहली बार सुन रहा, आ, सुना होगा इस वर्ड को, हो सकता है तो आपको और सा लगे। फादरली मतलब होता है पिता जैसा, ठीक है। और माइजरली, माइजर और माइजरली में मैं किसी अगले वीडियो में आपको अंतर बताऊंगा कि क्या फ़र्क होता है माइजर और माइजरली में। माइजर है ना कंजूस व्यक्ति को कहते हैं और माइजरली adjective हो जाएगा कंजूस, ठीक है। उसी प्रकार सिस्टर, सिस्टरली। और दूसरा क्या है कि adjective में जब एल वाई लगाते हैं तो वो adverb of manner बनता है। That means किसी adjective के अंत में एल वाई लगेगा तब वो क्या बनेगा, adverb of manner. Example, hard से हार्डली, सॉफ्ट से सॉफ्टली, बैड से बैडली, Quick से Quickly, काइंड से काइंडली, रेगुलर से रेगुलरली, इजी से इजीली, है ना, स्लो से स्लोली। तो आप है ना कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। जय हिंद।